Provident fund का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Provident fund का मतलब होता है भविष्य निधि या निर्वाह निधि, यानी कि Provident fund को हिंदी में भविष्य निधि या निर्वाह निधि कहा जाता है। यानी कि जो भी एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो भी कर्मचारी होते हैं, चाहे वो सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, तो वो जो है अपना कुछ पैसा जो है वो अपनी सैलरी में से कटवाते हैं और उतना ही पैसा या उससे ज़्यादा पैसा जो उनका एम्प्लॉयर होता है वो जमा करता है और ये सारा पैसा जो है खाते में जमा होता रहता है और जिस पर ब्याज भी मिलता है। तो इस खाते को ही Provident fund कहते हैं। ये एक तरीके से आप इसे एक रिटायरमेंट सेविंग स्कीम मान सकते हैं, यानी कि सरकार के द्वारा चलाई जाने वाली एक सेविंग स्कीम होती है जिसमें व्यक्ति जो है रिटायरमेंट जब हो उसकी तो उसके पास कुछ पैसे एक्स्ट्रा हों जिससे वो अपना निर्वाह कर सके या अपने जो रिटायरमेंट का जीवन है वो अच्छे से जी सके। तो उस फंड को Provident fund या पीएफ कहा जाता है। और पीएफ का पैसा ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप रिटायरमेंट पर ही निकलवाएं, कुछ परसेंट आप अपना पैसा पहले भी निकलवा सकते हैं। उसके लिए अलग-अलग टर्म्स और कंडीशंस होते हैं, तो वो आप एक बार उसके बारे में पढ़ सकते हैं। यानी कि a provident fund is a mandatory retirement saving scheme in many countries where both employers and employees contribute a portion of the employees salary each month. यानी कि जैसे मैंने पहले बताया कि एक एम्प्लॉयर यानी जो नौकरी देने वाला होता है और जो नौकरी करने वाला होता है, वो दोनों मिलकर एक पोर्शन जो है उसकी सैलरी का वो जमा करते हैं, उसको Provident fund कहा जाता है। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि कर्मचारी अपने वेतन का एक हिस्सा भविष्य निधि में योगदान करते हैं, तो आप कह सकते हैं employees contribute a portion of their salary to the provident fund. या फिर आप कह सकते हैं कंपनी भविष्य निधि में कर्मचारी के योगदान का मिलान करती है, यानी कि कर्मचारी जितना पैसा देता है उतनी ही कंपनी भी देती है। तो आप कह सकते हैं the company matches the employees contribution to the provident fund.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।